नमस्कार दोस्त मैं हूँ रहूल तिवारियो और आप देख रहे हैं टेक्निकल दद्दा अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके आलब लाइकन दवाना बिल्कुल भूले चलेगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडिय उसे काफी कुछ यार सीखने को मिलेगा अगर आपका आपने अभी तक कोई चैनल ही नहीं बनाया है अगर आगे आप बनाने का सोच रहे हो तब भी आपको इस वीडियो को पूरी वाच करना चाहिए आपको बहुत कुछ यहां से सीखने को मिलेगा सो गाइस प्यारे दोस् न्यू चैनल बनाया या एक न्यू चैनल मैं क्रियेट करने जा रहा हूं अगर यूट्यूब की तरफ से एक टास्क है कि 1000 सब्सक्राइबर 4000 घंटे का वाज टाइम आपके यूट्यूब चैनल पर होने चाहें कंपल्सरी है वो भी एक साल के अंदर आपके कंप्लीट होने ह अगर मान लिजिए मेरा एक साल के अंदर कंपलीट नहीं होता है तो क्या मेरा चैनल मोनेटाइज नहीं होगा फिर क्या होगा तो यहां पर अगर आपका एक साल के अंदर अगावगर आपका जो भी यूट्यूब की तरफ से जो टास्क है 1000 सब्सक्राइबर 4000 घंटे का मोनेटाइज आपको यहां पर बिल्कुल भी टैंसन नहीं लेना है कि मेरा चैनल एक साल हो गया मालीजी मेरे सबस्क्राइबर होगे वाशटाइम कंप्लीट नहीं हुए तो क्या अभी मेरा चैनल नहीं होगा बिल्कुल होगा और यह कैसे होगा इसको थोड़ा सागर मैं य चैनल बनाया था जैसे मालीजिये अगर आपने आज चैनल बनाया है एक जनवरी 2021 को आपने एक चैनल क्रियेट किया ऐंड आपका जो टास्क का यूट्यूब की तरफ से उपने चैनल पर 1000 सब्सक्राइब स्थार हजार घंटे का वाज टाइम आपको एक जनवरी 2022 22 तक complete कर लेना है लेकिन अगर आपने complete नहीं किया तो फिर आगे आपका कैसे YouTube का क्या algorithm है वो कैसे count करता है आपके subscribers आपके 4000 घंटे का watch time जो आता है उसको वो कैसे count करता है और आपका जो टास्क है वो complete होना था लेकिन नहीं हुआ अगर वो माल लीजिए आपका एक जनवरी 2022 को होना था दो जनवरी 2022 को अगर आपका जो टास्क था YouTube का अगर वो complete हो जाता है फिर भी आपका channel monetize होगा देखिए अभी YouTube क्या करेगा कि आपका जो चैनल बना था एक जनवरी 2021 को बना था लेकिन अभी क्या क्या करेगा वो count करेगा 2 जनवरी 2020 से यानि कहने का मतलब एक दिन इधर से आपका माइनस करेगा एंड एक दिन आपका उधर प्लस करेगा एंड उधर क्या करेगा कि उधर आपका एक दो फरवरी 2022 तक का आपको वो काउंट करेगा एक साल मतलब एक साल आपका एक जनवरी 2021 लेकर एक जनवरी 2022 तक कंप्लीट होना था लेकिन अब भी वो क्या करेगा कि एक जनवरी छोड़ देगा एक दिन हटा देगा और फरवरी को लेगा और दो फरवरी 2022 अगर फिर भी नहीं हुआ तो एक महिने कि मतलब तीन दिन का ऐपको टायम दएगा दो दिन का फिर टीन का देगा चार दिन ऊधर जैसे जासे गटाता आथ आपको एसे वैसे टाइम भी इकरता चला जाय Completely इस तरीके अगर मालीजी आपके एक दो फर्वरी या मालीजी आपका जो है जन्वरी में आपने बनाया था आपना मालीजी चैनल बनाया था तो एक फर्वरी को अगर आपका मालीजी हो जाता है 1000 सब्सक्राइबर 4000 गंटे का वाज टाइम तो एक फर्वरी से वो count करेगा एक फर्वरी 2022 तक कहने का मतलब आप समझ गए होंगे कि एक फर्वरी 2021 से वो count करेगा एक साल आपका एक फर्वरी 2022 तक अगर आपका उसके बीच में भी भाई हो जाता है तो आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा अगर फिर भी नहीं हुआ तो मार्च का टाइम देगा मार्च इधर आप मार्च से count करना स्टार्ट करेगा और वो मार्च 2022 तक काउट करेगा फिर आपका अप्रेल देगा फिर आपका मई देगा जून देगा इस तरीके इधर घटाता जाएगा उधर आपको टाइम इक्स्ट्रा देता चला जाएगा इस तरीके अगर आपके भाई माल लीजिए आपके एक साल में नहीं हुए दो साल में हो जाएंगे दो साल के लिए नमस्कार जय हिंद जय भारत